गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स कृपया आप अपने अपने हिंदी पाठ्य पुस्तक लीजिए और पेज नंबर 62 खोलिए। आज हम पढ़ेंगे lesson 11 हीरा और मोती। किसी गाँव में झूरी नामक एक किसान रहता था। उसके पास दो बेल, हीरा मोती थे। दोनों बेलों में बहुत प्यार था। वे दोनों इकट्ठे रहते और घास की, घास भी इकट्ठा ही खाते थे। झूरी भी उनके चार, चारा पानी का बहुत ध्यान रखता था। वो कभी भूल कर भी उन्हें मारता पीटता नहीं था। झूरी जब खेतों में हल जोतता तो हीरा मोती कभी थक, थकने, थकते तक नहीं थे। उनको पता ही नहीं चलता कि कब खेत चुत गया। सभी गाँव वाले हीरा मोती की चर्चा करते थे। संयोग से एक दिन झूरी का साला गया उनके घर आया। गेहूँ बोने के लिए उसने बेलों को अपने गाँव ले जाने के लिए झूरी से कहा। झूरी ने बेलों को अपनी ससुराल भेज दिया। बेलों को क्या मालूम वे क्यों भेजे जा रहे हैं, समझे मालिक ने हमें बेच दिया। अपना बेचा जाना उन्हें अच्छा अच्छा लगा या बुरा कौन जाने, पर झूरी के साले गया गया को घर तक बेलों को ले जाने में एड़ी चोटी का जोर लगाना पड़ा। पीछे से हाँ हाँकता तो दोनों दाएँ बाएँ भागते, आगे से पकड़कर खींचता तो दोनों पीछे की ओर जोर जोर लगाते, मारता तो दोनों सींग नीचे करके हुंकराते। अगर ईश्वर ने उसे वाणी दी होती तो झूरी से पूछते, तुम हम गरीबों को क्यों निकाल रहे हो? हमने तो तुम्हारी सेवा करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। अगर इतनी मेहनत से काम ना चलता तो और काम कर, और काम लेते, ले लेते। हम, हमें तो तुम्हारी चाकरी में मर जाना कबूल था। हमने कभी दाने चार की शिकायत नहीं की। तुमने जो कुछ खिलाया वो सिर झुकाकर खा लिया। फिर तुमने हमें इस जालिम के हाथों क्यों बेच दिया? संध्या समय दोनों बैल अपने नए स्थान पर पहुँचे। दिन भर के भूखे प्यासे थे, लेकिन जब नांद में लगाए गए तो किसी ने भी उस, उसमें अपना मुँह नहीं डाला। दिल भारी हो रहा था। जिसे उन्होंने अपना घर समझ रखा था वो आज उस, उनसे छूट चुका था। ये नया घर, नया गांव, नए आदमी उन्हें बेगाने से लग रहे थे। दोनों ने अपनी मुख भाषा में सलाह की, एक दूसरे को कनखियां से देखा और लेट गए। रात को जब गांव में सब सो गए तो दोनों ने जोर मारकर पघे तोड़ डाले और घर की तरफ़ भाग निकले। झूरी और उस, उसकी पत्नी सुबह उठे तो देखे हीरा मोती अपने स्थान पर खड़े हैं। उनकी आँखों में विद्रोहमय स्नेह झलक रहा था। झूरी बेलों को देखकर स्नेह से गद, गदगद हो गया और झूरी की पत्नी उन्हें देखकर जल भुन गई। बेलों को खोजते हुए गया भी झूरी के घर पहुँचा। दोनों बेलों को अपने स्थान पर खड़ा देखकर वो भी जल भुन गया। इस बार वो हीरा मोती को मोटे मोटे रस मोटे मोटे रस्सों से बैलगाड़ी में चोत कर ले ले गया। रास्ते में मोती ने चाहा चाहा कि गाड़ी को गड्ढे में ढक, धकेल दूँ, परंतु हीरा समझदार था, उसने गाड़ी संभाल ली। जैसे तैसे गया, बड़ी मुश्किल से बेलों को लेकर अपने गाँव पहुँचा। अब अब गया ने उनसे बहुत ही सख्त सख्त काम लेने, लेना शुरू किया। वो उन, उनसे दिन भर खेत में हल खिंचवाता और शाम को मोटे मोटे रस्सों रस्सों से बांधकर उनके आगे रूखा सूखा भूसा खाने के डाल देता। फिर अगला पेज। गया की एक छोटी लड़की थी, उससे बेलों की दुर्दशा देखी न गई। एक दिन उसने मौका पाकर बेलों की रस्सियाँ खोल दी। फिर क्या था, हीरा मोती वहाँ से भाग निकले। थोड़ी देर बाद गया को पता चलता पता चला तो वो उन्हें पकड़ के लिए उनके, पकड़ने के लिए उनके पीछे पीछे दौड़ा, परंतु वो उन्हें पकड़ ना सका। हीरा और मोती भागते हुए जंगल के पास से गुजरे। वहाँ उस, उनको सामने से आता हुआ एक सांड मिला। वो सीधा उनकी ओर लपका। ये देखकर हीरा मोती के होश उड़ गए। भागना बेकार था, इसीलिए दोनों ने साहस से काम लिया। सांड ने हीरा पर वार किया तो मोती ने उस पर पीछे से सींगों को दे मारा। सांड ने सोचा एक से तो वो निपट सकता है, परंतु दो दो से कैसे निपटे निपटे। वो घबराकर वहाँ से भाग गया। अब दोनों बैल की खुशी का कोई ठिकाना न था। कुछ दूर चलने पर उन्हें मोटर मटर के खेत दिखाई दिए। उन्हें भूख भी बहुत लग रही थी। उनकी भूख हरे हरे मटर देखकर और भी बढ़ गई। वे खेत में घुसकर मटर खाने लगे। अभी उनके पेट भरे भी नहीं थे कि खेत के मालिक ने उन्हें देख लिया। खेत में चारों ओर बाड़ लगी हुई थी। केवल एक ही रास्ता था जहाँ से वे अंदर घुसे थे। उसने उन्हें पकड़कर काजी होश में बंद करवा दिया। जब उन्होंने उन्हें छुड़ाने के लिए, लिए कोई नहीं आया तो अगले दिन काजी होश वालों ने हीरा मोती को नीलाम कर दिया। एक व्यापारी ने उन्हें खरीद लिया। वो दोनों को लेकर अपने गाँव की ओर चल पड़ा। मारे मार खाते खाते वो भूख भूख सहते सहते हुए पहले से बहुत कमज़ोर हो चुके थे, इसीलिए वो दोनों चुपचाप व्यापारी के साथ चलने पर मजबूर थे। कुछ दूर चलने पर अचानक उन्हें रास, रास्ता कुछ जाना पहचाना लगा। उनमें एकदम हिम्मत आ गई। वो दोन, दोनों तेजी से भागे। व्यापारी उनके पीछे पीछे उन्हें पकड़ने के लिए भागने लगा, परंतु बैल कहाँ उसके हाथ में आने वाले थे। वे सीधे अपने घर जा पहुँचे। बैलों को देखकर झूरी की जान में जान आई। वो उनसे लिपट गया। झूरी ने बैलों की पीठ पर हाथ फेरा। इतने में व्यापारी भी वहां पहुंच गया। उसने दोनों बैलों को झूरी से मांगा। मोती ने आप देख आप देखा ना ताप व्यापारी पर झपट पड़ा। व्यापारी जान बचाकर वहां से भाग निकला। झूरी की पत्नी भी भीतर से दौड़ी आई। उसने दोनों बैलों को बहुत प्यार किया और उसके बाद कभी भी उन्हें उन्होंने हीरा मोती गाय को नहीं दिया। तो बच्चों, इस कहानी में हीरा और मोती दोनों गाय थे और वो किसके पास थे? वो एक किसान जिसका नाम झूरी था उसके पास थे। वो गाय, वो जो झूरी किसान था वो गायों को बहुत प्यार करता था और गाय भी उस, उससे बहुत प्यार करते थे। लेकिन एक दिन क्या हुआ, एक दिन झूरी की साला, मतलब उसकी जो पत्नी है उसका भाई, तो उसने क्या किया, उसका नाम गया था। उसने एक दिन इस किसान से, किसान झूरी से उसके दो गाय मांग लिए अपना खे, खेत खेत जोतने के लिए। और इसने भी कौन, किसान झूरी ने, किसान झूरी ने भी बेल, हीरा और मोती को उसे दे दिया। हीरा और मोती क्या सोचे कि हमारे मालिक ने हमें बेच दिया। अगर उनमें मुंह होता, उन, उनको उनको भगवान अपना स्वर दिए होते तो वो लोग क्या कहते कि हम तो अपने मालिक के पास कभी भी कोई बात के लिए शिकायत नहीं करते, वो जो भी देता था हम खा लेते थे, हम तो और भी मेहनत करने के लिए राजी थे, फिर इसने हमें क्यों बेच दिया। लेकिन उनको पता नहीं था कि वो सिर्फ उस, उनको हीरा और मोती को उसे हल चुदवाने के लिए दिया था। और हीरा मोती ने क्या किया, जब उसके साले के घर पहुंचे, गया के घर पहुंचे, तो रात को उन्होंने अपनी जो रस्सी से उनको बांधा गया था वो तोड़कर भाग आए। किसके पास? किसान झूरी के पास। झूरी ने उस झूरी उसको देखकर बहुत खुश हो गया, लेकिन उसकी जो पत्नी थी वो अपने भाई के भाई को ये दो हीरा और मोती गाय दे दिए थे हल चोदवाने के लिए। लेकिन ये लोग जब लौट के आ गए तो किसान की पत्नी, जो झूरी की पत्नी थी, उसको बिल्कुल अच्छा नहीं लगा और उसके भाई को भी, गया को भी बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। फिर उसने क्या किया, उन्होंने फिर से उसे ज़बरदस्ती ले गए अपने साथ हल चुदवाने के लिए। लेकिन उसका जो वो जो गया, उसकी जो बेटी थी, तो उसको उस गायों पर बहुत दया आई और उसने क्या किया, एक दिन उसकी रस्सी खोल दी। तो फिर ये दोनों बहुत, ये दोनों दौड़ते दौड़ते वो दोनों क्या हुआ, अब अब रास्ता भूल चुके थे। तो वो दोनों भटक गए और जंगल की ओर चले गए। लेकिन जब जंगल की ओर गए तो वहाँ पर एक सांड को देखकर उनको बहुत घबराहट हुई। लेकिन वो घबराते घबराते भी उस सांड के सांड का बहुत ही साहस के साथ मुकाबला किया और जीत कर चले आए। फिर उस, फिर क्या हुआ, फिर वो तो अपना घर का रास्ता भूल चुके थे तो और उनको भूख भी लगी थी तो किस, एक जन की मटर की खेती देखकर वो लोग मटर खाने के लिए उसके खेत में घुस गए। लेकिन उसका खेत का जो मालिक था वो उनको पकड़ लिया और बंद कर दिया और फिर हाट में लेकर उसको, उनको नीलाम कर दिया मतलब किसी और को बेच दिया। लेकिन जब जिन्होंने उस हाट से हीरा मोती को खरीदा, जब वो उनको लेकर अपना, अपने गाँव जा रहा था, तब हीरा और मोती को रास्ता कुछ जाना पहचाना लगा और वो दौड़कर अपने मालिक किसान जूरी के पास चले गए और उनको उनको देखकर, हीरा और मोती को देखकर किसान भी बहुत खुश हुआ। और जब वो जो नीलाम करके जो लेकर, खरीद कर जो ले ले जा रहा था जो आदमी, जब उसने ज़ोर ज़बरदस्ती से गायों को लाना चाहा तो हीरा मोती ने उस पर आक्रमण कर दिया और वो डरकर भाग गया। फिर हीरा मोती और किसान जूरी और उसकी पत्नी एक साथ हम रहने लगे। तो बच्चों, इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि अगर गाय, हीरा और मोती गाय होकर, अगर जानवर होकर वो अपने मालिक का विश्वस्त हो सकते हैं, वो अपने मालिक का भरोसा कभी नहीं तोड़ सकते, तो हम इंसान होकर भी कैसे अपनी वजूद, अपना विश्वास तोड़ सकते हैं। तो हमें भी इन जानवरों की तरह हमेशा वफादार होना चाहिए, किसी के साथ विश्वासघात नहीं करना चाहिए। ठीक है, तो इस कहानी के माध्यम से एक तो लेखक ने क्या किया है, दोनों बेलों, दोनों जो जानवर है उनकी व्यथा का वर्णन किया है, साथ ही साथ हमें ये शिक्षा दिया है कि हमें भी इन जानवरों से शिक्षा लेना चाहिए और कभी किसी के साथ धोखाधड़ी नहीं करनी चाहिए। ठीक है।